नमस्कार, मैं प्रिया, Bihari news में आपका स्वागत है। यात्रीगण कृपया ध्यान दें, अगर आप भी त्योहार के मौसम में अपने घर Bihar आए थे और अब वापस जाने की सोच रहे हैं तो आज का हमारा यह वीडियो आपके लिए ही है, क्योंकि अगर आप इस फिराक में हैं कि ट्रेन का टिकट ही तो है, online बुक कर लेंगे, तो आपको रुकने की जरूरत है, क्योंकि अगले 7 दिनों तक online ticket booking की सुविधा 6 घंटों के लिए बंद रहेगी। रेलवे की तरफ से मिली जानकारी के अनुसार रात के कम व्यावसायिक घंटों के दौरान टिकट बुकिंग की सेवा बंद रहेगी, क्योंकि मेंटेनेंस की गतिविधि 14 और 15 नवंबर की मध्यरात्रि से 20 और 21 नवंबर की रात तक जारी रहने वाला है। ऐसे में रेल मंत्रालय ने साफ किया है कि इस दौरान रेलवे यात्री आरक्षण प्रणाली बाधित रहेगी। 20-21 नवंबर तक हर दिन रात 23:30 से शुरू होकर 5:30 बजे तक मेंटेनेंस किया जाएगा। ऐसे में ऑनलाइन सुविधा को बंद करने का फैसला लिया गया है। यानी कि साफ है कि रेलवे ने जिन 6 घंटों का जिक्र किया है उसमें जो टिकट तो नहीं कट सकेंगे, साथ ही साथ और भी सुविधाओं का लाभ आप नहीं उठा सकेंगे, क्योंकि रेलवे ने साफ किया है कि रेल इन 6 घंटे यानी रात 11:30 से 5:30 बजे तक की अवधि के दौरान कोई PRS सेवाएं, जिसमें टिकट आरक्षण, वर्तमान बुकिंग, रद्दीकरण, पूछताछ सेवाएं आदि उपलब्ध नहीं होगी। हालांकि यात्रियों को ज्यादा परेशानी ना हो, ऐसे में PRS सेवाओं को छोड़कर अन्य सभी पूछताछ सेवाएं निर्बाध रूप से जारी रखने की बात कही गई है। आपकी जानकारी के लिए आपको बता दें कि रेलवे अब कोरोना संक्रमण से पहले की स्थिति में वापस लौट रहा है। यही कारण है कि भारतीय रेलवे ने ट्रेनों के स्पेशल स्टेटस को भी खत्म कर दिया है, जिसके परिणाम स्वरूप ही अब ट्रेनों का संचालन पुराने नंबर और पुराने किराए पर ही किया जाएगा, जिससे महंगे दाम में टिकट लेकर सफर करने पर मजबूर यात्रियों को बड़ी राहत मिलेगी। कोरोना काल में यात्रियों को सफर के लिए 30% ज्यादा किराया देना पड़ रहा था, लेकिन ध्यान रहे रेल यात्रियों को कोरोना काल से पूर्व में मिलने वाली कई सुविधाएं नहीं मिलेंगी। रेलवे की तरफ से साझा की गई जानकारी के अनुसार अब स्पेशल ट्रेन के नंबर से 0 हट जाएगा और सारी ट्रेन प्री कोविड ट्रेन की तरह उसी नंबर से चलेंगी। रेलवे का किराया भी जो कोविड से पहले था वही लागू होगा। रेलवे ने मेल और एक्सप्रेस ट्रेनों के लिए स्पेशल टैग हटाने और कोरोना से पहले के किराए पर तत्काल प्रभाव से लौटने का आदेश जारी कर दिया है। क्योंकि अब कोरोना के मामलों में कमी आने लगी है, ऐसे में रेलवे की यही कोशिश है कि ट्रेनों को भी पहले की तरह बहाल कर दिया जाए और खास श्रेणी में चलाए जाने वाले ट्रेनों को वापस से पुराने रूप में चलाया जाए। इसको लेकर रेल मंत्रालय ने सर्कुलर में कहा है कि अगले कुछ दिनों में रेगुलर ट्रेनों का परिचालन लागू हो जाएगा, जिससे यात्रियों को काफी सहूलियत मिलेगी। इसके साथ ही आज के इस वीडियो में बस इतना ही। तब तक के लिए धन्यवाद।